ये भवानी कौन है?
शैतान है।
बदला जितना पुराना होता है उतना ही खतरनाक होता है।
तुम्हें दो मिनट का वक्त देता हूं, हो सके तो मुझे मारकर।
इस हीरो को मैं दौड़ाऊंगा, घोड़ा भी हीरो बनेगा, पैसे भी वो लगाएगा।
पैसे दे रहा है इसलिए तू मुझे मार रहा है।
उन बच्चों को मारकर उन्हें फांसी पर लटकाया, मैं उसी दिन मर गया था।
क्या दो दोस्त होंगे एक दूसरे के खिलाफ? क्या दुश्मनी लेगी किसी की जान? हेलो गाइस, आप देख रहे हैं बॉलीग्राड स्टूडियोज और मैं हूं आपकी दोस्त और होस्ट अंकिता। जिंदगी जीने का एक सिंपल फंडा है, हमें कुछ ऐसे रिश्ते चाहिए होते हैं जो हमेशा हमारे साथ देने का वादा करें और जिंदगी के हर मोड़ पे हमारा साथ रहे। हम एक ऐसे ही कहानी देखेंगे फिल्म master में भी, जहां रिश्तों में आएगी दरार। ये कहानी है दो ऐसे दोस्तों की जिनकी किस्मत में मुलाकात होती है, पर वक्त इनकी इस दोस्ती को एक अलग ही मोड़ पे लाके खड़ा कर देता है। जय यानी कि Salman Khan और अमर, जिनकी मुलाकात तब हुई जब वो छोटे थे। दोनों के परिवार की हालत कुछ खास नहीं थी, जहां जय इस चीज को पॉजिटिव वे में लेके अपने आप को अपने घर के सिचुएशन को सुधारने की कोशिश करता है, वहीं दूसरी तरफ अमर जय के बिल्कुल अपोजिट होता है और बचपन में बस उसके दिमाग में एक ही ख्याल होता है कि उसे अपनी इस सिचुएशन को बढ़ाना है और खुद को इतना अमीर बनाना है कि कभी उसे पैसे खर्च करने से पहले सोचने की जरूरत ना पड़े। दोनों दोस्तों की सोच बहुत ही अलग थी, लेकिन फिर इनकी दोस्ती पे कभी कोई असर नहीं पड़ा। जहां जय पढ़ाई करके ग्रेजुएट हो जाता है और टीचर बन जाता है, वहीं दूसरी तरफ अमर पैसे कमाने के लिए माफिया के दुनिया में चला जाता है। अब काफी वक्त बीत चुका है और दोनों की दुनिया बदल चुकी थी और इनमें अब दूरियां आ चुकी थी। अब अमर को देख के चौल के बच्चे भी माफिया बनना चाहते थे और उनके फ्यूचर को अच्छा बनाने के लिए जय उन्हें रोज पढ़ाता था, लेकिन बच्चे अमर के माफियागिरी को देख के अपना फ्यूचर खराब कर रहे थे। ये देख के जय अमर से कहता है कि वो बच्चों को बिगाड़ना बंद कर दे, लेकिन वो नहीं मानता है और जय के बिल्कुल खिलाफ हो जाता है, क्योंकि बच्चों के माफिया में शामिल होने के बाद उसका फायदा होने वाला था, क्योंकि उसकी गैंग के लोग बढ़ रहे थे। जहां जय को बच्चे प्यार से master बोलते थे, वहीं अमर को लोग बॉस कहने लगे थे। अमर के पास भले ही पैसे और पावर थी, लेकिन एक चीज की कमी थी, उसका रूड बिहेवियर, और वो लोगों के मन में डर बैठाने लगते हैं, जिसके बाद वो मासूम लोगों को डराने और धमकाने लगते हैं। जय अपने दोस्त के लिए कहीं ना कहीं अभी भी हमदर्दी रखता है और उसको एक आखिरी बार समझाने चला जाता है। तब वो देखता है कि अमर उसका दोस्त नहीं रहा, बल्कि वो कोई और ही बन गया है।
ये देखते ही जय उसे रोकने जाता है, लेकिन दोनों के बीच बहस होने लगती है और वो लड़ाई करने लगते हैं, जहां उनके बीच फाइट होती है और सिचुएशन उनके कंट्रोल से बाहर निकल जाता है और अमर की मौत हो जाती है। तो कैसी लगी आपको ये कहानी, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।